यह बता यह बिहार का experience कैसा रहा है यहां पीपल यहां के जो लोगे बहुत warm है and welcoming नमस्कार मैं हो तबसुम अली और आप देख रहे हैं बोलो जिंदगी अभी बोलो जिंदगी की टीम हमारी मौझूद है आरे अभेट knowledge university में जहां पर पांच दिन का workshop लगाया गया था हमारे साथ अभी बैठी हुई है dr. Komeli इनिटी मैं वैसे तो आप हैदराबाद में हैदराबाद से बिलॉंग करती हैं लेकिन अभी आप at present आप कहां पुरा रहे हैं अभी यूके में आपकी पढ़ाई भी हुई है फिर भी आपका इंडिया से इतना जुड़ाव और आप इंडिया करके इतना मतलब काम करें तो हमारे लिए बहुत गर्फ की बात है तो अभी भी आपका जुडाव इंडिया से है जुडाव है बिल्कुल है हर साल आते हो और बहुत सारे प्रोजेक्ट्स हैं जो इंडिया में काम करते हैं हर साल बिल्कुल आते हो यह हमारे लिए खुशी की बात है कि लोग अगर हमारे इंडिया के लोग अगर बहार जाते भी तब भी वो हमारे इंडिया के बारे में सोचते हैं तो बहुत अच्छा लगा मैम आपसे मिल करके आए जानते हैं क्या है ये वर्क्शॉप और क्या-क्या यहाँ पर किया गया मैम ये किस तरह का वर्क्शॉप ये हैं जिसमें पांच दिन का ट्रेइनिंग प्लेस्ट को लिक्शॉप ये सिब आयोजन किया गया है जिसमें अलग अलग स्टेट से अकडेमिक्स रिसेर्च आये हैं जो पूरे इस प्रोजेक्ट को कोडिनेट कर रही थी और इसके बारे में हम इन्हीं से पूरी जानकारी लेते हैं कैसे इनके जहन में ये चीज़ आई कैसे इनको लगा कि इस तरह का कारिक्रम यहां पर होना चाहिए इससे पहले भी ये वर्क्शॉप कही हुआ है नहीं हमने किया है अलग-अलग टाइप हमने के से विदे में अच्हाइब करने के बाद एक पूरे यह हुआ है selection process हुआ है पहले उनको select किया गया अप्लिकेशन मतलब assignment application के थुरू वो actually online application submit किया online application में जिसमें CV recommendation letter उनके university से plus एक draft research paper submit किया है उन्होंने सारे सुरू और मैम जिसे पता चला कि इस project को यह करना है तीन country में इस तरह का project पे काम होगा मैम तो कौन-कौन सी country शामिल है तो इस में एक इंडिया है और दुसरी country है Iran and तुसरी है UK तो आप basically क्या करती है मैं यह तो अभी आप यहाप coordinate कर रही है पूरा project को इसके अलावा आप क्या करती है मैं actually assistant professor या lecturer जो भी designation बोलो University of Wolverhampton School of architecture and built environment में academic हों and वहाँ teach करती हो research भी करते हो and यह actually एक मेरा project है बहुत सारे projects है उन मेंसे यह भी एक project है इसके अलावा भी आपके और projects है okay तो फिर इसको करने का idea आपको कहां से आया है कि इस तरह का हमें कुछ urban में हमें करना चाहिए so actually यह idea आया है 2020 में 2020 में urban studies foundation करके एक foundation है जो funding देते है research के लिए तो जब हमने वह call देखा तो मुझे लगा कुछ ऐसे कुछ कुछ करना चाहिए जो capacity building हो plus experts को भी involve करें तो urban studies foundation का call देखा एंड वो specifically called topic the urban inequalities and covid-19 specifically so वहां से फिर मैंने चुचा यह सही है तो हम ऐसे कुछ कर सकते हैं so proposal था actually re-click मतलब actually project है कि involving people and public and governments in decision making processes ऐसा कुछ है तो so first event जो हमारे event था वो दिल्ली में हुआ था last week last Friday को and the topic was urban precarity and covid-19 तो वो actually है urban thinkers lab जिसमें experts सारे experts का discussion हुआ है यह है early career research का पांच सेंगे capacity building वो experts का discussion lab है it means हम यह कह सकते कि वो expert का आपने वहां किया यहां पे जो लोग participant थे यह आगे चलके experts बनेंगे उस तरह का यहां पे workshop का जो किया है आपने तो में भी यह आगे चलके export हो सकते जो यहां सीख करके जाएंगे absolutely अगर आप देखा जाए हमारे इंडिया में recently नीती आयो के report है उसमें आया है कि पूरे इंडिया में at least 15,000 के planners urban planners की जरूरत है इसमें पूरे शेहरे 7,000 कुछ towns है cities and towns पूरे इंडिया में मुझसे कुछ cities हैं जिसमें एक भी urban planner नहीं है so यह सब capacity के जरूरत है and हम तो जानते है smart cities हो healthy cities initiatives हो फिर वापस healthy cities actually government of India ने recent last October को initiative launch किया वो है healthy cities initiatives मतलब अगर covid-19 दुबारा आएगा तो फिर हम कैसे tackle किया जा सकता है दलकुल शायद कहीं न कहीं covid से inspire होकर के उस समय जब covid के time में जो लोगों को जो परिशानिया जहलनी पड़ी hospitals के लिए या एक safe place के लिए तो अब जो आगे जो planning होगी urban cities की वो इन सब चीजों को ध्यान में रख करके if I am right ma'am कि ये सारा जो आप लोग organize कर रही है ये शायद future को ध्यान में रख करके ताकि आगे लोगों को ऐसी परिशानी का सामना ना करना पड़े बहुत अच्छा काम कर रही है ma'am और ऐसे ही आप आगे भी इस तरह करते रहे ये बताए ये बिहार का experience कैसा रहा यहां पर आपको पिहार तो बहुत अच्छा में ये फर्स टाइम नहीं है second time मेरा last time first time आई थी and actually मैं भुद की बहुत मानती हूं so last time जब मैं आई थी बहुत गया भी गई थी and इस बार भी बहुत अच्छा लग एन especially people यहां के जो लोगे बहुत ब बहुत अच्छा लगा मैं आपसे बात करके और all the best हमारी पूरी team की तरफ से आप इसी तरह अच्छे चे काम करते रहे और ठीक है development की तरफ तो हम बढ़ी रहे हैं लेकिन उन basic चीजों को भी आप लोग ध्यान में रख रहे हैं mainly की public की जरूवत को ध्यान में रखना safety के